नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं मंडे को मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। लेकिन उससे पहले मेरा डिस्क्लेमर है कि ये वीडियो खाली लर्निंग पर्पस के लिए है, मेरी तरफ से कोई बाय सेल कॉल रिकमेंडेशन नहीं है। मेरे वह दोस्त जो फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं उन सभी से मेरा अनुरोध है कि कुछ भी खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से मदद ले लें। आपको होने वाले नुकसान या प्रॉफिट के लिए मैं या मेरा कोई भी चैनल जो है वो जिम्मेवार नहीं होगा। अब देखिए एक बार मैंने मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल पे क्या व्यू दिया था फ्राइडे के लिए। ये मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल जैसे आप सभी जानते हैं या मेरे वह दोस्त जो आज पहली बार चैनल देख रहे हैं या वीडियो देख रहे हैं उनके लिए बता दूं कि यह वह चैनल है जिसमें मेरे वह दोस्त जिन्होंने जो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है Upstox, Angel Broking and five Paisa, उस लिंक के साथ ना केवल अकाउंट ओपन किया है अपना डीमैट, लेकिन उस अकाउंट में ट्रेडिंग भी कर रहे हैं, तो वो मेरे इस चैनल में मेरे साथ जुड़ने के हकदार होते हैं। तो जो भी मॉर्निंग व्यू होता है मैं यहाँ पे पोस्ट करता हूँ, तो कोशिश करता हूँ कि ये समझाने की कि मार्केट कैसे मूव दे सकती है। अगर आप नए हैं तो लिंक यूज़ करके अकाउंट ओपन कीजिए। अकाउंट ओपन होने के बाद मैं आपको प्राइवेट चैनल में जो है वो स्पेस दूंगा, और अगर आप ट्रेडिंग भी करेंगे तो मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल में आप जुड़ सकते हैं। और अगर कोई खाली मेरे साथ जुड़ना चाहता है, चैनल के साथ जुड़ना चाहता है, तो जर्नल चैनल है मार्केट्स विद एसबी, आप वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी चैनल में जुड़ने के लिए मैं कोई भी किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लेता। अब मेरा व्यू क्या था आप एक बार देख लीजिए। मैंने व्यू दिया था कि फ्लैट से नेगेटिव ओपनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूं। 12,800 की कॉल एडिशन पर नज़र रखना, 12,780 के नीचे 15 मिनट सस्टेन करे तो 12,700 तक जा सकती है। वहां नेक्स्ट सपोर्ट है रिटेलर्स की अच्छी पुट शॉर्ट की है, पर बिग प्लेयर्स के पास भी 60,000 इंडेक्स फ्यूचर लॉन्ग है, इसलिए बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी यूज करके स्कैल्पिंग करना प्रॉफिट होगा। लेकिन मैंने साथ ही दिया था कि इसमें से क्विकली एग्जिट कर जाना और कॉल्स में लंबी पोजीशन होल्ड मत करना। और आपने खुद देखा कि मार्केट जो है 750 के नीचे गई, 740 का पहला सपोर्ट था, 740 के सपोर्ट ली, ऊपर आई, वहीं घूमी, फिर ऊपर आई और अल्टीमेटली 12,900 तक भी अपनी जर्नी जो है पूरी की। और उसके बाद मैंने लिखा था कि 12,800 की कॉल पे एडिशन हो रहा है। एडिशन काफ़ी अच्छा था, तकरीबन 30-32 लाख का एडिशन कॉल पे हो गया था और सेम ही पुट पे था। लेकिन जो कंफर्ट नहीं प्रोवाइड कर रहा था मुझे वो था पुट्स पे रिडक्शन। मार्केट ऊपर गई लेकिन पुट्स पे रिडक्शन नहीं हुई। आल्दो मेरा व्यू था कि जो 12,800 की पुट है ये 160 से 180 रुपये जाने की ताकत रखती थी, लेकिन जैसे मैं हर वीडियो में आपसे डिस्कस करता हूँ, बोलता हूँ कि लाइव मार्केट पे डाटा पे नज़र रखिएगा, क्योंकि डाटा बड़ी जल्दी चेंज हो जाता है। तो जितनी क्विक मूव आया, मार्केट ने पाज लिया, वहाँ पे कुछ देर रहा, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ, पूरी पोजीशन बदल गई बदल गई, पुट्स पे एडिशन अच्छा खासा हो गया और कॉल्स पे पूरी की पूरी अनवाइंडिंग हो गई। तो ये रहा फ्राइडे का हाल। अब देखिए फ्राइडे को कामकाज कैसे हुआ। एफआईआई दोबारा से 3860 करोड़ की बाइंग करके गए हैं और उस सामने से डीआईआई 2868 करोड़ की सेलिंग करके गए हैं। चलिए दोस्तों सीधा डाटा पे चलते हैं कि देखते हैं डाटा कैसे फॉर्म हुआ है। क्लाइंट्स को देखिए, बीरिश पोजीशन लेके गए हैं, इंडेक्स पुट खरीदी है, इंडेक्स कॉल बेची है और इंडेक्स फ्यूचर भी बेचा है। अलबत्ता स्टॉक फ्यूचर इन्होंने खरीदे हैं। स्टॉक्स में जो है ये नंबर बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। एफआईआई ने स्टॉक फ्यूचर बेचा है, लेकिन सामने से तीनों जगह क्या है, बाकी तीनों में इनकी पोजीशन जो है ये बुलिश नजर आ रही है। प्रॉस एक बार फिर से मिक्स व्यू लेके गए हैं। मिक्स व्यू से ज़्यादा इनका बुलिश व्यू है, क्योंकि स्टॉक फ्यूचर अगर इन्होंने बेची है तो बाकी तीनों जगह इन्होंने बुलिश पोजीशन बनाई है और डीआईआई कोई खास नंबर में चेंज नहीं है। दोस्तों चलिए सीधा डाटा पे, डाटा देखते हैं कि कैसे फॉर्म हुआ है। क्लाइंट्स को देखिए, अब इनके पास 39,203 कंट्रैक्ट हैं जो इन्होंने राइट किए हैं इंडेक्स फ्यूचर के। दो दिन पहले तक देखिए 32,000 थे, फिर 31,000 आया और सीधा 39,203, 8,000 क्वांटिटी बढ़ गई। और ये सारे फ्यूचर जो हैं ये एफआईआई ने खरीद लिए। एफआईआई एक दिन बेचता है, दूसरे दिन खरीदता है, क्योंकि अपनी पोजीशन स्टैंड रखना चाहता है ताकि ये एक्सपायरी में जो पिछले महीने में इसने ऑप्शंस में कमाई कर ली है उसको ये बरकरार रखे और अपने घर लेके जा सके। D I I thirty seven thousand forty three contract इनके राइट हैं, F I I sixty seven thousand one ninety two contract है अब इनके पास लॉन्ग में, और प्रॉस के पास नाइन थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं लॉन्ग में। अब देखिए इंडेक्स कॉल में क्या पोजीशन है, nine thousand four hundred ninety contract ये क्लाइंट्स ने राइट किए हैं। एक दिन पहले तक ये बुलिश थे और फिर ये क्या हो गया, कॉल्स राइट करने का मतलब बीरिश पोजीशन इन्होंने बना लिया है। डीआईआई नंबर में चेंज नहीं है, एफआईआई ने नंबर बढ़ा लिया है। जो कंट्रैक्ट इन्होंने बेचे हैं वो एफआईआई ने भी बाय किए हैं। एफआईआई के पास अब 78,000 कंट्रैक्ट हैं लॉन्ग में कॉल्स में, और प्रॉस के पास 68,861 कंट्रैक्ट हैं जो इन्होंने राइट किए हुए हैं। ये आप समझ सकते हैं कि कुछ क्लाइंट जो है वो मंदी में हैं, कुछ हमारे क्लाइंट्स और प्रॉस मंदी में खेल के गए हैं, लेकिन कुछ अभी भी बीरिश व्यू लेके गए हैं, क्योंकि 70,226 ये नंबर है क्लाइंट्स का, रिटेलर्स का पुट साइड में। मतलब इनको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगी, कुछ ने पोजीशन कवर कर ली और बाकी अभी ओपन पोजीशन लेके गए हैं मंडे के लिए। डीआईआई नंबर में चेंज नहीं है। एफआईआई के पास 76,202 कंट्रैक्ट हैं और प्रॉस के पास 33,012 कंट्रैक्ट हैं जो ये राइट करके गए हैं। क्लाइंट्स नंबर आप देखिए स्टॉक फ्यूचर में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, four lakh sixty six thousand eight hundred seventy one contract है रिटेलर्स के पास स्टॉक फ्यूचर में। डीआईआई नंबर में कोई मेजर चेंज नहीं है, एफआईआई नंबर कम करते हुए नजर आए हैं। अब इनके पास दो लाख इक्कीस हज़ार सात सौ पैंसठ। आप या, आपको याद होगा ये दो लाख पचानवे हज़ार, two lakh ninety five thousand से ऊपर फिगर चला गया था और करते करते तकरीबन seventy seventy five thousand stock future contract जो है वो नीचे आ गए हैं, जो इन्होंने बेच दिए हैं, प्रॉफिट बुक कर लिया है। आने वाले दिनों में आपको ये नंबर और रिड्यूस होता हुआ नजर आ सकता है। और प्रास इनके पास thirty six thousand three hundred seventy contract हैं। चलिए दोस्तों सीधा जल्दी से ऑप्शन चेन पे चलते हैं, देखते हैं कि ऑप्शन चेन में क्या हलचल हुई है। ऑप्शन चेन में देखोगे 12,800 अच्छा जो है वो रेजिस्टेंस का काम करे, यस 12,800 पे अच्छी राइटिंग हो गई है पुट में। अब इन वहाँ thirty seven lakh seventy three thousand one hundred seventy five shares हैं, जिसमें से सत्रह लाख चौहत्तर हज़ार सात सौ पच्चीस शेयर जो हैं ये फ्राइडे के दिन ही राइट किए गए हैं। तो आपका पहला सपोर्ट का लेवल है। 12,900 पे 29 लाख शेयर हैं। जैसे आप देखिए यहाँ पे राइटर्स में कॉन्फिडेंस की कमी आई क्योंकि उन्होंने यहाँ से पोजीशन कवर की, एक लाख नौ हज़ार दो सौ शेयर कवर हुए और ये आपको जो है तेरह हज़ार की लेवल पे जाते हुए शिफ्ट होते हुए नजर आए। तेरह हज़ार पे अच्छी राइटिंग है जहां छत्तीस लाख तिरपन हज़ार दो सौ पचास, thirty six lakh fifty three thousand two hundred fifty shares का ओपन इंटरेस्ट है। और अगर ये कटता है तो मार्केट आपको तेरह हज़ार दो सौ तक भी जाते हुए मिल सकती है, बशर्ते कि ये तेरह हज़ार बीस के ऊपर जो है पंद्रह मिनट सस्टेन करेगी तो आपको अगले लेवल बड़ी तेज़ी से आते हुए नजर आ सकते हैं। तो मंडे के लिए जो मार्केट की रेंज है वो 800 से तेरह हज़ार की है, लेकिन यूएस मार्केट को देखते हुए अगर एशियन मार्केट पे दबाव हुआ तो हमारी मार्केट गैप डाउन ओपन हो सकती है। लेकिन अब बिग प्लेयर्स के पास अच्छे स्टॉक फ्यूचर, अच्छे इंडेक्स फ्यूचर हैं, कॉल्स हैं और पुट कम है, तो ये मार्केट जैसे आपने फ्राइडे को मूव देखा वैसे मूव दे सकती है। और अगर अच्छा गैप डाउन हुआ तो आप वहां पे कॉल्स बाय करके चलेंगे तो मुझे लग रहा है आपको मुनाफा देखने को मिल सकता है, बशर्ते ये आप लाइन नोट कर लीजिएगा कि एक बार 15 मिनट के बाद आप ट्रेड पकड़ना, फर्स्ट 15 मिनट आप नज़र रखना कि कॉल्स और पुट्स में ओपन इंटरेस्ट में कैसे चेंज होता है। ऐसा ना हो कि आ, खुलते ही कॉल्स 12,000 अगर गैप डाउन हो 12,800 की कॉल पे एडिशन शुरू हो जाए तो मार्केट फिर नीचे जाने की भी ताकत रखती है। तो आपको इस पे डाटा पे नज़र रखनी होगी। जितना बढ़िया तरीके से आप अपना ट्रेड पकड़ेंगे उतना बढ़िया आपको प्रॉफिट होगा। सब डिपेंड करता है कि आप ट्रेड कैसे लेते हैं। वही Banknifty Banknifty पे फ्राइडे के सेशन में उनतीस हज़ार से उनतीस हज़ार पे काफ़ी अच्छा जो है वो रेजिस्टेंस बन गया था, राइटिंग तेरह लाख तक ओपन इंटरेस्ट पहुंच गया था। लेकिन क्या हुआ, सारी पोजीशन ही चेंज हो गई। मैंने बताया था, लिखा भी था कि अगर 650 के नीचे जाती है तो अट्ठाईस पाँच सौ तक जा सकती है, लेकिन अट्ठाईस पाँच सौ पचास से मार्केट मुड़ी मुड़ी ही नहीं, सारे लेवल तोड़ते हुए पहले उनतीस हज़ार तक आई।
वो लेवल आते ही 28,500 पे राइटिंग बढ़ गई, फिर उसके बाद उनतीस हज़ार पे भी एडिशन बढ़ा और उनतीस हज़ार जैसे ही कटा राइटर्स ने अपनी पोजीशन जो है कवर भी की और कवर इस हद तक की कि उनतीस हज़ार पे जो तेरह लाख का ओपन इंटरेस्ट, तेरह लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट था वो मात्र पाँच लाख पैंतालीस हज़ार शेयर ही रह गया। तो मंडे के लिए 28,500 पे अच्छा ओपन इंटरेस्ट था, छः लाख पैंतीस हज़ार चार सौ पचास शेयर का, तो आपको ये जो है सपोर्ट का काम करता हुआ नज़र आ सकता है। उनतीस हज़ार पे फ़िलहाल हल्की सी जो है उनतीस हज़ार पे भी हल्की सी सपोर्ट है, जहां अभी आ, हमारे पास पाँच लाख पैंतालीस हज़ार शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, लेकिन वही उनतीस हज़ार की काल पे आ, काल पे चार लाख अट्ठासी हज़ार, four lakh eighty eight thousand का ओपन इंटरेस्ट है। तो डाटा जो है वो बैंक निफ्टी का ज़्यादा जो है बुलिश हो सकता है as compare to Nifty. Gap up open होती है तो ये आपको अट्ठाईस उनतीस हज़ार पाँच सौ तक जाते हुए नज़र आ सकती है, जहां नौ लाख सात हज़ार आठ सौ पचहत्तर शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है। वहां पे मार्केट थोड़ी देर के लिए रुक सकती है, रसाकशी की दौड़ वहां चल सकती है। और अगर उनतीस हज़ार के नीचे ओपन होती है तो शायद एक बार के लिए जो है उनतीस हज़ार आठ सौ के नीचे अगर ये सस्टेन करती है तो उनतीस हज़ार छः सौ पचास तक जा सकती है, सॉरी अट्ठाईस हज़ार छः सौ पचास तक जा सकती है अगर उनतीस हज़ार के नीचे गैप डाउन होती है, क्योंकि परसों की जो क्लोजिंग है वो तकरीबन उनतीस हज़ार दो सौ के लेवल पे है। तो ब्रॉडर रेंज जो है वो अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ से उनतीस हज़ार पाँच सौ की रह सकती है। लाइव मार्केट में दोस्तों डाटा पे नज़र रखिएगा कि देखिएगा डाटा कैसे फॉर्म होता है, अकॉर्डिंगली ट्रेड लीजिएगा तो आपको जरूर मुनाफा देखने को मिल सकता है। इसी के साथ दोस्तों वीडियो यहीं ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको मंडे के ट्रेड में कुछ मुनाफा देखने को मिले। नमस्कार, जय हिंद।